एक और प्यारे से एपिसोड के साथ रुबीना आपका वेलकम करती है आज जो टॉपिक पर हम बात कने वाले है वो है मौनिंग सिक्निस अब मौनिंग सिक्निस होता क्या है एक्शली कभी कबार ऐसा होता है कि हम सुबह ऊटते तो है लेकिन हमें फ्रेश फील नहीं होता बड़ा ही अनप्लेजन सा फील होता है हमें हमारा मौर जो है वो ओफ होता है और हमारी बॉडी में जो है वो एक लेजिनस सा होता है और हम बिलकुल भी कुछ भी मतलब हमारे दि disorder है बलके अगर हम हमारे routine के खान पान पर ध्यान दे तो इस problem से बड़ी आसानी से छुटकारा हासिल कर सकते हैं तो चलिए बढ़ते हैं हमारी effective से tips की तरफ तो हमारे सबसे पहले tip यह है कि avoid large meals जितना हो सके आपको large meal consume नहीं करना है थोड़ा थोड़ा खाये बहले 5-6 बार खाये लेकिन छोटे चोटे चोटे तुकडों में खाये ताकि आपकी body जो है वो energized फील करें light सा फील करें और automatically आपको morning sickness होगा ही नहीं और अगर आपको morning sickness है तो आपको इस बिमारी से छुटकारा मिल जाएगा चलिए इसे के साथ बढ़ते हैं अगली tip के तरफ जो के है do not leave your stomach empty चितना हो सके आपको अपने पेट को ज्यादा time तक खाली नहीं रखना है कु को के morning sickness को बढ़ावा देता है तो अगर आप 2-2 घंटे में कुछ ना कुछ healthy सा खाते रहेगे तो आपको इस बिमारी से छुटकारा मिल ही जाएगा और अगर आपको यह problem नहीं है तो कभी होगी भी नहीं चलिए इसे के साथ बढ़ते हैं हमारी अगले tip की तरफ जो के है carefully choose the food जो भी आप खाना खानी के लिए चूज करें बहुत ही carefully choose करें आप ऐसे खाने का सेवन करें आप ऐसे खाने खाये जिसमें वाइटमिन ए है वाइटमिन ए है जो नियुट्रिशन से कार्भो हाइट्राइट से भरपूर है और जो लाइट है ऐसा करने से यह होगा कि आपक तो खाने के बाद तुरंट सोना नहीं है बलके सोने के दो घंटे पहले आपको खाना खाना है खाना खाने के बाद आदे घंटे का आपको light walk करना है और उसके बाद आपको सोना है ऐसा करने से यह होगा कि आपकी body में जो खाना आपने consume किया है वो काफी हद तक digest हो जाएग आपका digestion system जो है वो balance में रहेगा आपकी body light feel करेगे और आपको morning sickness नहीं होगी चलिए इसे के साथ बढ़ते हैं हमारी आखरी tip के तरफ जो के है avoid smelly food आपको सिर्फ इतना करना है कि जो smelly food है वो आपको रात में विल्कुल भी उसका सेवन नहीं करना है ऐसे खाने खाने हैं जो आपको अपील करें जो आपको अच्छे लगे लेकिन वो खाने nutrition से भरपूर हो light हो और healthy हो तो इससे आपको morning sickness होगा ही नहीं तो ये थी मेरी आसान सी और effective से tips जिसका अगर आप इस्तमाल करें तो आपको अगर morning sickness की परिशानी है तो आपको इस परिशानी से चुटकारा मिल जाएगा और अगर आपको morning sickness है नहीं तो आपको होगा भी नहीं तो मेरे वीडियो को लाइक और शेर जरूर कीजेगा YouTube पे, Facebook पे, WhatsApp पे, Twitter पे और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजेगा ताकि आप हमारे चैनल से जुड़े रहकर ज्यादा से ज्यादा स्वास्त का ला